नमस्कार बच्चों, आज हम सूरदास पाठ के बहुविकल्पी प्रश्न कर रहे हैं। इसमें मैं प्रश्न 11 से आपको शुरुआत कर रही हूँ। इसके अन्य प्रश्नों के लिए आप अन्य वीडियोस भी देख सकते हैं। तो पहला प्रश्न है, गोपियाँ क्या नहीं सुनना चाहती थी? गोपियाँ यहाँ पर योग संदेश नहीं सुनना चाहती थी। उद्धव जी जो उनके लिए योग का संदेश लेकर के आए थे उसे वो सुनना नहीं चाहती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन जो है, गोपियों ने हरि श्री कृष्ण की तुलना किससे की है? उन्होंने श्री कृष्ण की तुलना यहाँ पर हारिल से की है। हारिल एक तरह का पक्षी है। तेरहवां प्रश्न है, गोपियों का मन चुराकर कौन ले गया? गोपियों का मन चुरा करके कृष्ण जी ले गए थे, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, गोपियाँ कड़वी कड़वी किसे कहती हैं? कड़वी ककड़ी वह उद्धव के द्वारा दिए गए योग संदेश को कहती हैं, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मन चक्री से क्या अभिप्राय है? मन चक्री यहाँ पर मन की स्थिरता, अस्थिरता से यहाँ पर अभिप्राय है। सी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। प्रश्न नंबर सोलह, गोपियों के अनुसार किसने राजनीति की शिक्षा प्राप्त की है? गोपियाँ कहती हैं कि यहाँ पर श्री कृष्ण ने जो है राजनीति की शिक्षा प्राप्त की है। सत्रह नंबर का प्रश्न आता है, गोपियों के अनुसार पहले से ही चतुर कौन था? उनके अनुसार श्री कृष्ण पहले से ही चतुर थे, इसलिए ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है। उसके बाद प्रश्न आता है अठारहवें नंबर का, गोपियों ने योग के संदेश को किसके समान कड़वा कहा है? तो उन्होंने कड़वी ककड़ी के समान कहा है, योग का जो संदेश लेकर के उद्धव जी आए थे उसको। प्रश्न आता है उन्नीसवां, अपरस रहत स्नेह तगाते। यहाँ अपरस का क्या अर्थ है? अपरस होता है अलिप्त रहना, यानी कि किसी चीज में लिप्त ना होना। उसके बाद प्रश्न आता है, अपरस रहत स्नेह तगाते, यहाँ तगा का क्या अर्थ है? प्रश्न नंबर बीस की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर धागा जो होता है, तगा का अर्थ है धागा। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है। इसी तरह के और प्रश्नों के लिए आप देखते रहिए हमारा चैनल, और अगर आपको यह बुक परचेज करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कांटेक्ट कर सकते हैं, जहां पर हमने बुक सेलर का कांटेक्ट नंबर आपको दिया है। Thank you for watching.